ही करना। आज ही आप घर बैठ के जैसे ये वीडियो समाप्त हो जाता है, जैसे लाइव समाप्त हो जाता है, मेरी बात पर विश्वास करना और मेरी बात को फॉलो करना, ये बात तो ज़रूर फॉलो करना। आज आप घर जाके, घर पे ही हो सॉरी <laughs> क्योंकि ऑफलाइन क्लास की आदत पड़ी हुई है, आप क्या करना कि अपना जो पाठ्यक्रम है उस पाठ्यक्रम को निकालना और ईमानदारी से ईमानदारी से उन टॉपिकों के ऊपर निशान लगाना इस टाइप से जो अभी तक आपने पढ़े नहीं है। आज आप पूर्ण रूप से अपने पाठ्यक्रम का मूल्यांकन करना, उस पाठ्यक्रम को निकाल के एक एक टॉपिक देखना और उस टॉपिक के ऊपर इस तरह से गोले करना कि ये ये पाठ मैंने अभी तक पढ़े नहीं है, जो पढ़ लिए वो तो छोड़ दो, जो नहीं पढ़े वो सारे के सारे आप इस प्रकार से गोले कर देना। ये पाठ्यक्रम का मूल्यांकन आज ही कर लेना आप, कि मूल्यांकन आज ही करना कि आपने कितना तैयार कर लिया है। तो पाठ्यक्रम का मूल्यांकन करने के बाद में आप ये पाओगे कि करीबन करीबन 70% मान लो कि आपने कर लिया है और 30% पाठ्यक्रम ऐसा है जो अभी तक आपने पढ़ा नहीं है। तो देखो विद्यार्थियों, मैं सिर्फ इतनी बात कहूँगा कि अगर अगर आपने 70% पढ़ा है, 30% नहीं पढ़ा है, कोई बात नहीं। अगर आपने 50% पढ़ा है, 50% नहीं पढ़ा है तो भी कोई बात नहीं। आपको सिर्फ एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आप अब 20 दिन जो बचे हैं, इन 20 दिनों में जो ये भाग है जो अभी तक आपने पढ़ा नहीं है, कृपया करके इसको एक बार दो बार पढ़ने का पूरा प्रयास करें। कम से कम दिन में तीन से चार घंटे, दिन से दिन में तीन से चार घंटे इस भाग को दें ताकि आप इस 30% कोर्स को पूरा कर सकें और शेष जो टाइम बचता है दो चार पाँच घंटे जो भी आप पढ़ते हो वो इसको रिवीजन में दें। तो 70% जो कोर्स किया है आपने उसको आप रिवीजन कराएं और जो कोर्स अभी तक नहीं पढ़ा है वो आज आप ईमानदारी से पहले तो मूल्यांकन करना है कि वास्तव में ये मैंने नहीं पढ़ा है, क्योंकि अभी तक अभी तक आप में से मोस्टली बच्चे ऐसे हैं जो अभी तक मूल्यांकन नहीं कर पाए हैं कि उन्होंने पढ़ा कितना है और अभी तक छूटा हुआ कितना है। आप ईमानदारी से अभी आप खुद से प्रश्न करोगे कि तो आप पाओगे कि बहुत सारा ऐसा पोर्शन है जो अपन अभी तक आपने कुछ पॉइंट नहीं पढ़े। अच्छा, अगर आपने 100% पढ़ लिया है तो मैं मानता हूं कि ये सबसे बढ़िया बात है। अगर आपने 100% पढ़ लिया है तो आप फिर आप इस 20 दिनों में क्या करो, उस पोर्शन का रिवीजन करो, प्लस आप एक टेस्ट नियमित रूप से साप्ताहिक टेस्ट कहीं से देते रहो और उस टेस्ट में आप अपने स्कोर को ध्यान ना रखो कि स्कोर कितना हो रहा है, इस पर कभी कंसिडर ना करो स्कोर कितना हो रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप सिर्फ इतना ध्यान रखना कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी आ रही है, आपकी एक्यूरेसी कैसी आ रही है, आपका टाइम मैनेजमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सिर्फ ये दो चीज़ें देखना आप, आप पेपर मैनेज कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। अगर आप दो घंटे ढाई घंटे का जो पेपर होता है उस पेपर में बैठ के प्रॉपर ढाई घंटे में कंप्लीट पेपर अच्छे से कर पा रहे हो, गलती नहीं हो रही है, टाइम पे कर पा रहे हो, तो इसका मतलब स्कोर भले कम हुआ है कोई फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि टेस्ट सीरीज में अक्सर हमारा जो लेवल होता है कई बार आपके ज़्यादा लेवल आ जाता है, कई बार कम लेवल आ जाता है। तो कहने का मतलब ये होता है कि आप अपना स्कोर ना देखें, आप सिर्फ इतना देखना है कि आपके टेस्ट में एक्यूरेसी सही बैठ रही है कि नहीं बैठ रही है, दो ऑप्शन में आप उत्तर निकाल पा रहे हैं कि नहीं निकाल पा रहे हैं, आप टाइम मैनेज कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, आप पेपर को अच्छी तरीके से मैनेज कर पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं, कर पा रहे हैं, आप में कोई स्ट्रेस तो नहीं आ रहा है। ये चीज़ें आपको सीखनी है टेस्ट देके। आपको ये नहीं देखना है कि स्कोर कितना हुआ है। अधिकांश बच्चे जो है इस बात से डर जाते हैं कि टेस्ट में स्कोर कितना आया, और मैं ऐसा व्यक्ति हूँ जो इस बात पर विश्वास करता हूँ कि स्कोर छोड़िए, आपने टेस्ट में परफॉर्मेंस कैसी की, आपकी एक्यूरेसी सेट बैठी कि नहीं बैठी, ये सारी चीज़ें हैं कि नहीं है। तो आप सिर्फ इतना ध्यान रखना कि ये चीज़ें आप ध्यान रखना, इसको ध्यान ना रखें। तो आप अगर 100% कर चुके हैं, फिर भी अगर आपकी एक्यूरेसी में गड़बड़ आ रही है, फिर भी अगर आपका टाइम मैनेजमेंट नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब साफ है कि आपने 100% में घास काटी अच्छी तरीके से पूरा नहीं किया है। क्योंकि जिस व्यक्ति ने अच्छी तरीके से कोर्स किया है वो व्यक्ति कभी भी अपनी एक्यूरेसी से मात नहीं खा सकता। दो विकल्प में, तीन विकल्प में बातें फंसती नहीं है। क्यों नहीं फंसती? क्योंकि अगर आपने दो से तीन बार, चार बार अच्छे से कोर्स किया है तो ऐसी बात कभी फंस नहीं सकती। तो मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि आप बार बार जिसने 100% किया बार बार रिवीजन करें और टेस्ट में इन चीज़ों का ध्यान रखें, स्कोर को कोई मायने नहीं रखता। और अगर आपने 100% नहीं किया है तो अगर जो बचा हुआ है वो आप ज़रूर करना। मैं सिर्फ एक ही चीज़ बताऊँगा आपको कि अगर हम तीस परसेंट कोर्स छोड़ के एग्जाम में चले गए या बीस परसेंट कोर्स छोड़ के एग्जाम में चले गए, हमें पता ही नहीं चलता है कि इतना कोर्स छूटा हुआ है। जब हम एग्जाम में जाते हैं तो मान लो कि आप अस्सी परसेंट तैयार करके गए, तो अस्सी परसेंट गए मतलब आप एक सौ बीस नंबर ही अटेंड करने की स्थिति में हो, तो एक सौ बीस में से क्या होगा, एक सौ बीस में से उम्दा प्रदर्शन किया ना तो भी नब्बे नंबर आएंगे। इसलिए कहता हूँ कि एक सौ पचास का तैयार करके जाना, वहाँ अगर आपका थोड़ा प्रदर्शन बिगड़ भी गया ना तो भी एक सौ पंद्रह के आसपास नंबर आ जाते हैं। ठीक है, पहली चीज़ तो ये। तो पाठ्यक्रम का मूल्यांकन करने का काम करना और उसके अकॉर्डिंग ये काम करना। तो अभी आप बीस दिन क्या करोगे, तीस, तीस परसेंट, बीस परसेंट जो भी सिलेबस रहा हुआ उसको पूरा करना, पहली चीज़। दूसरी बात क्या करना है आपको, इस समय आप जो भी, जो भी सामग्री पढ़ते हो पढ़ लो, आप जो भी सामग्री पढ़ रहे हो उसको पूर्ण रूप से पढ़ लो, और उसके बाद में फिर जब लास्ट एक महीना रहेगा तब आपको गायब होने का समय आ जाएगा। इस समय जो भी आपको टेस्ट वगैरह देने हैं ये सारी चीज़ें अभी आप कर लो। अभी आप किसी एक स्थान पे सेटल हो जाओ और सारी चीज़ें अच्छी तरीके से इन बीस दिनों में, मेरा कहने का सिर्फ इतना ही मतलब है कि आप ये सारी चीज़ें एक बार कोर्स पूर्ण रूप से तैयार कर लो। उसके बाद क्या करना है, फिर आगे जब तीस दिन शेष बचेंगे, इन तीस दिनों में आप जो है सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ें ही करोगे कि आप एक तो रिवीजन करोगे डेली, डेली पाँच से छः घंटे सात घंटे रिवीजन करोगे। इस तीस दिनों में आप अपना रूम लाइब्रेरी छोड़कर कहीं पर भी बाहर नहीं जाओगे, इसके अलावा कहीं नहीं जाना, उसी जगह पे रहना है। और एक चीज़ और ध्यान रखना, मैं तो इतना ही कहूँगा कि आप सोशल मीडिया जो है, अगर मेरी बात मानते हो तो आज आप अभी जैसे लाइव सेशन ख़त्म होता है उसी समय सोशल मीडिया, आपका व्हाट्सएप, आपका टेलीग्राम, आपका जो भी इंस्टाग्राम, आपका फेसबुक, उसके ऊपर एक लंबे से अंगुली प्रेस करना और वहाँ अनइंस्टॉल का निशान आएगा, उसको अनइंस्टॉल कर दो। अगर आप आज ही ये सोशल मीडिया अनइंस्टॉल कर लोगे तो आप मेरी बात यकीन मान के चलना, आप 8 से 10 नंबर जो है वो बढ़ा रहे हो सीधे। तो अगर आप आज कर लोगे तो 26 अप्रैल के बाद आप भले वापस ऑन कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। इन 2 महीनों में कुछ भी बिगड़ने वाला नहीं है। इसलिए आप सोशल मीडिया आज ही अनइंस्टॉल कर लो, इन 50 दिन रीट को समर्पित कर दो। अगर आप सोशल मीडिया अनइंस्टॉल करते हैं तो डेली आपकी 2 से 3 घंटे प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी तो आप मान के चलिए अगर आप 105 नंबर ला रहे हैं तो अगर सोशल मीडिया डिलीट कर दोगे तो निश्चित रूप से 105 से 115 हो जाएंगे। तो 10 नंबर अगर बढ़ाने हैं तो आप सोशल मीडिया डिलीट कर देना। अगर आप नहीं बढ़ाना चाहते तो सोशल मीडिया रहने दो, यूज़ करते जाओ। मुझे पता है कि जब भी हम <coughs> कोई वीडियो देखते हैं, कोई अच्छी चीज़ करने लगते हैं, तो बीच में क्या होता है, बीच में सीधा सी कोई नोटिफिकेशन आता है, हम क्या करते हैं उस नोटिफिकेशन को देखते वीडियो के बाढ़ में सीधा नोटिफिकेशन पे जाएंगे, उसमें व्हाट्सएप के मैसेजेस चेक करेंगे, उसके बाद हम इंस्टाग्राम पे जाएंगे, उसके बाद हम सीधा का सीधा चले जाएंगे टेलीग्राम पे, टेलीग्राम से हम पता नहीं और कहीं चले जाएंगे, 2 घंटे घूम के और वापस वहाँ पे आएंगे, कहाँ पे, जहाँ पे हम पहले थे। तो 2 घंटे हमारे फालतू व्यर्थ हो गए। इसके अलावा हम कहाँ फंसते हैं, बीच में से कई ऐसे असामाजिक तत्व होते हैं जो ऐसा ऐसा सवाल पूछ लेते हैं जो जिसका कोई उत्तर नहीं होता, जो महत्वपूर्ण होता है, वो सवाल पूछ के भाई साहब अपना काम करने लगता है और हम लोग उस सवाल को खोजने के चक्कर में 3 घंटे खराब कर देते हैं। इसलिए कह रहा हूं कि आप लोग जो है इस प्रकार से सोशल मीडिया से आउट हो जाओ, क्योंकि सोशल मीडिया से आउट होंगे तभी आप है वो 10 से 15 नंबर आप बढ़ा पाओगे। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और जहाँ तक यूट्यूब की बात है तो यूट्यूब को भी आप लिमिटेड कीजिए, शाम को 1-2 घंटे जो भी आपको लगता है कि मुझे इस समय थोड़ा यूट्यूब देखना चाहिए, कुछ कठिन टॉपिक है तो वो समझने चाहिए। आप अगर डेली 2-2 5-5 घंटे लाइव बैठे रहते हो यूट्यूब पे तो निश्चित रूप से मान के चलिए आप दुनिया से पीछे रह रहे हो, आगे नहीं जा रहे हो। एक बच्चे का मैसेज आया, सर बाकी सब यूट्यूब से पढ़ रहे हैं, मैं यूट्यूब से नहीं पढ़ रहा हूँ, कहीं मैं पीछे तो नहीं रह जाऊँगा। मैं हम लोगों ने जब पढ़ाई की हमारे टाइम में कोई यूट्यूब नहीं था। अच्छा, आप यूट्यूब नहीं कर रहे हैं और आप अगर किताबें पढ़ रहे हैं तो यकीन मानिए आप आगे जा रहे हैं, आप पीछे नहीं जा रहे हैं। इसलिए सबसे पहली चीज़ है ये सोशल मीडिया वगैरह सब डिलीट करके ये सारी चीज़ें करना शुरू कर दो। तो अभी 20 दिन का जो समय है ये सारा समय है आपको पूरे सिलेबस को 1 से 2 बार वापस पढ़ने का, और उसके बाद जो 30 दिन शेष बचेगा उसमें केवल रिवीजन, रूम से बाहर नहीं निकलना है, ये फ़ोन वोन सब बंद कर देना। और फ़ोन बंद इसलिए कह रहा हूँ कि हाँ ठीक है, यूट्यूब आपको लगता है कि मुझे कुछ चीज़ें देखनी करनी है तो वो कर लेना, बाकी ये सारी चीज़ें छोड़ देना। इसके अलावा टेस्ट सीरीज़ वगैरह आप दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, टेस्ट दीजिए, लेकिन टेस्ट का स्कोर मायने नहीं रखता, एक्यूरेसी मायने रखती, उन चीज़ों का ध्यान रखना, बाकी सारी चीज़ें छोड़ दीजिए आप। इसके अलावा ये चीज़ें करते रहना। अब बात ये आती है कि इन 50 दिनों में अपने आप को मैनेज कैसे करें। तो मैं तो यही कहूँगा, अगर आप डेली सात आठ घंटे, पाँच छः घंटे, सात आठ घंटे रेगुलर पढ़ते हैं तो किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं है, आप आराम से आराम से चीज़ों को हैंडल कर सकते हो। तो पाँच छः घंटे की पढ़ाई जो होती है वो भी अपने आप में ठीक ठाक होती है। वैसे आप अगर फ्री बैठे हैं तो बारह पंद्रह घंटे अपने आप को तपाइए, क्योंकि टाइम पचास दिन ही शेष रहा है। इन पचास दिनों में आप अपना करियर बना भी सकते हो, इन पचास दिनों में एक नई कहानी लिख भी सकते हो, इन पचास दिनों में पुराने पहले की तरफ फैल होकर वापस वही कहानी दोहरा भी सकते हो। इसलिए मैं सिर्फ आपको यही कहूँगा कि इन पचास दिनों का बढ़िया तरीके से उपयोग करिए, तभी जाके आपका काम है वो पूर्ण होगा। अदरवाइज़ अदरवाइज़ यही होगा कि आप लोग जो है वापस बहाने बनाते रहोगे, दूसरों को दोष देते रहोगे, इससे अलावा कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। इन पचास दिनों में आप अपने आप को खपाइए, किताबों में खपाइए, टेस्ट दीजिए और सबसे बड़ी बात ये सारी चीज़ें जो है वो बंद कर दीजिए, तभी जाके यूँ कहिए कि आपको मज़ा आएगा, तभी जाके कॉन्फिडेंस आएगा। कुछ बच्चे कह रहे सर हमारा कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, थकान हो रही है। देखो लंबे समय से दो दो चार चार एक दो साल से कब जब कंटिन्यू तैयारी करते हैं तो थकावट संभव है, थकावट पॉसिबल है, आएगी, थकावट आएगी, उत्साह भी टूटेगा, हौसला।